नमस्कार मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, दीपावली का पावन पर्व 2022 में कब मनाया जाएगा, लक्ष्मी पूजन का शुभ मुहूर्त और दीपावली की रात कौन से ऐसे कार्य को करने से माता लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी आप लोगों पर प्रसन्न होंगे और धन धान्य की वर्षा किस प्रकार से आपके घर में होंगी, कौन से ऐसे उपाय हैं जिनको करने से आपके जीवन में चल रही पैसों से जुड़ी हर प्रकार की समस्याएं दूर होंगी और घर परिवार में सुख शांति सुख समृद्धि बनेगी, आपसी प्रेम में बढ़ोतरी होगा और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद किस प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं और इस दीपावली पर शुभ नक्षत्र, शुभ योग, शुभ मुहूर्त कौन सा रहेगा और किस प्रकार से माता लक्ष्मी जी की पूजा उपासना करना आपके लिए बेहद ही, आपके परिवार के लिए बेहद ही शुभ फलदायी रहेगी, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं और उन दो उपायों के बारे में भी बताएंगे जो आपके जीवन और जिंदगी की रूपरेखा में बहुत बड़ा बदलाव करने वाला है। तो मित्रों, वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा और माता लक्ष्मी जी का आशीर्वाद पाने के लिए, भगवान गणेश जी का आशीर्वाद पाने के लिए आप कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी, जय भगवान गणेश जी जरूर लिखें। तो मित्रों, दीपावली का पावन पर्व इस वर्ष 24 अक्टूबर सोमवार को मनाया जाएगा। दीपों का यह पर्व इस वर्ष बेहद ही शुभ योग और शुभ मुहूर्त में पड़ रहा है। इस वजह से माता लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी बहुत ही प्रसन्न होंगे। इस वर्ष बिहार वासी हस्त नक्षत्र, चित्रा नक्षत्र और विषकुंभ योग में दीपावली मनाएंगे। ज्योतिष शास्त्र आपको बता दें कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस दिन हस्त नक्षत्र के बाद चित्रा नक्षत्र शुरू हो रहा है। वहीं बुध उच्चस्थ स्थिति में और शुक्र, शनि और बृहस्पति अपने खुद की राशि में होंगे, जो बेहद ही शुभ होगा। और अमावस्या तिथि का आरंभ 24 अक्टूबर को शाम पांच बजकर चौबीस मिनट से आठ बजकर चार मिनट तक रहेगा। वहीं 25 अक्टूबर की शाम चार बजकर चौंतीस मिनट तक ये रहने वाला है। चूंकि पच्चीस, 25 तारीख को अमावस्या तिथि प्रदोष काल से पहले ही समाप्त हो रही है और 24 अक्टूबर को प्रदोष काल में अमावस्या तिथि मौजूद रहेगी, इसलिए 24 अक्टूबर को लोग दीपावली मनाएंगे। इस दिन घर में श्रद्धालुओं को श्री सूती कनक धारा स्रोत और लक्ष्मी स्रोत का पाठ करना बेहद ही उचित माना गया है। मित्रों, ऐसे में आपको बता दें कि 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण भी लग रहा है। जी हाँ, 25 अक्टूबर को सूर्य ग्रहण लग रहा है और ग्रहण में कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते। ग्रहण काल के 24 घंटे पहले या 12 घंटे पहले सूतक लग जाता है, लेकिन इसका प्रभाव दीपावली पर नहीं पड़ रहा है। बताते चलें कि 27 वर्ष पहले उन्नीस सौ पंचानवे को दीपावली के दिन सूर्य ग्रहण का संयोग बना था। ऐसे में समुद्र मंथन में हुई थी माता लक्ष्मी जी की।
आपको बता दें कि कार्तिक अमावस्या को दीपावली मनाई जाती है। समुद्र मंथन के फलस्वरूप कार्तिक अमावस्या को ही मां लक्ष्मी जी अवतरित हुई हैं। लंका विजय पर वनवास की अवधि पूजा करके पूरा करके श्री राम जी का अयोध्या आगमन भी इसी दिन हुआ था। ज्योतिष मत से कार्तिक अमावस्या के दिन चंद्र तुला राशि में होते हैं और शुक्र की राशि होती है। शुक्र को धन व ऐश्वर्य का अस्थायी कारक माना गया है। ऐसे में 24 अक्टूबर के दिन आप दीपावली पर्व बहुत ही धूमधाम तरीके से मना सकते हैं और दीपावली का शुभ मुहूर्त मैंने आपको बता ही दिया। उम्मीद करता हूँ जानकारी अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर।